माहुल अभी काफी खराब है आप मतलब सोच नहीं सकते जितना खराब है अभी जितना असाम का लोग है कोई लोग भी आज को सपोर्ट नहीं कर रहा है इसमें जो बीजेबी का डालाल लोग है वो लोग सपोर्ट कर रहा है अगर ये मतलब किसी को शान्टीप के लिए बात हो नमस्कार आप देख रहे हैं नैशनल इंडे न्यूज और मैं आपके साथ मुहम्मद अक्रम लगात्तार देश में कैप को लेके प्रदर्शन हो रहा है इसी को लेके असाम से कुछ लोग आज आए हुए जंतर वंतर प्रदर्शन कर रहे हैं अपनी मांगों को लेके सरकार से अवाज उठा रहे हैं तो बात करेंगे हम कुछ लोगों से आज इसी मुद्दे पर सर आप लोग कहां से हुए हम लोग असाम से है हम लोग असाम का मतलब पेरेंस हम लोग हमारा इस्टूडेंट लोग है उनका ख़बर लेने आया हूं और आसाम में जो माहल अभी बन चु है हम लोग केप का विरूट करता है आज हमारा स्टूडेंट निकल का आया है जितना असाम का लोग है कोई लोग भी आज इसको सपोर्ट नहीं कर रहा है इसमें जो बीजेवी का डलाल लोग है वो लोग सपर्ट कर रहा है मोदीजी सपर्ट कर रहा है मोदीजी आप एक बर तो सही होने वाला तो है नहीं क्योंकि लोग जाग रहे हैं और यह कोई पार्टी से लेके नहीं हर घर से लोग निकल रहे हैं आप किसी पार्टी को या किसी एक पर्टिकुलर मतलब रिलिजन को नहीं बोल सकते एक्रोस ओल्डा कास्टेंड क्रीट सबी से जगे से लोग आ रहे हैं और यह रुकने वाला है नहीं और दिन बढ़ते जा रहा है और बढ़ेगा माहल अभी काफी खराब है आप मतलब सोच नहीं सकते जितना खराब है अभी वहाम इंटरनेट से सब्सक्राइब बंद है और लोगों को बहुत सब्सक्राइब कर रहा है तो अभी गौप्मेंट अगर लिगलाइज कर दिया कि लिगल इमिग्रेंस आ सकते हैं अगर यह लिगल बन जाता है तो पूरा लोड असाम पे आएगा क्योंकि बैंगलडेस का बोर्डर देश में ल लेकिन उसका कोई एक फॉर्मेट तो होना चाहिए कि कितना लोग आ रहे हैं कहां कहां डिपलोई कर रहा है ऐसा कुछ नहीं है जो भी आ रहा है बस आने दे रहा है कहां कौन जा रहा है उससे कोई मतलब नहीं है क्योंकि सब लोग का जो ठोड़ा बहुत रिलेटिव बोले या बोर्डर के पास जो बगल में वहीं में आएगा ना पिछले कुछ सालों से सतर लाग इलिगल इमिग्रेंट फ्रम बंगलादेश अलड़ी असाम में आ गया है अभी अगर लिगलाइज कर देता है तो पूरा का पूरा लोड असाम में आएगा अगर वो लोग सब जगा बनाय रखने के लिए वह सरकार का सोच है डेवलोपमेंट बहुत सारा जगह है डेवलोपमेंट अभी जहां पर मतलब फॉकर सड़कार रहा है बहुत सब कर रहा है उपर यह सब फाल तो काम में लगा हुआ है ठीक है अगर यह मतलब किसी को शांटी के लिए बात होता तो कर लोग करते हैं सब पुरा पागल है क्या कोई पार्टी नहीं कर रहा है पूरा पबलिक कर रहा है उसका एक ही रीजन है यहां में क्योंकि देखिए आसाम का जो 40 years back जो असम का समस्ट पीपूल असमिस कल्चर उट भी एन हिस्ट्री और कुछ नहीं अभी यह लोग लिगलाइज कर देता है तो असमिच जो लोकल है जो लोकल इंडिजनेस पीपूल है वह माइनोरिटी में अल्रडी है अभी अगर यह बिल पास हो गया तो पूरा का पूरा माइनोरिटी ह हो जाएगा कल्चर से लेकर लेंग्वेज से लेकर एवरीटिंग उट भी चेंज तो वह प्रोब्लम आ रहा है असा लगातार मैं आप से भी बात करना चाहूंगा कि लगातार जैसे जिस आप से सरकार बोल रही हो और जो हमारे आर्टिकल से उसका भी उलंगन हो रहा है आल प्रोटने से भुखा मर जाएंगे फिर भी केप को हम लोग सपोर्ट नहीं करेंगे आप लोग माधीजी और सरकार से क्या अपील करना चाहिए आप लोग इसको केप हटाई है जल्दी नहीं तो हमारा हम मानने वाला नहीं हम जुकने वाला नहीं है क्योंकि हमारा पुरा असाम से सब लोग निकल काया है हम लोग भुका मरने के लिए गोली खाने के लिए टैयार है केप को सपोर्ट करने के लिए टैयार नहीं है लेकिन देखिए आप जैसा की देखा जा रहा है कि सरकार ने साफ कर दिया है कि यह कैब आके रहेगा मिश्या ने बोल दिया कि अब लोगों के हिट में अगर अपने से बाहर वाला को मदद करने ल Too यह क्या दिमोक्रसे कोई भी सब्सक्राइब यह को अभी शाल नहीं कर दो छो लेकर आप देख रहाएं नैशनल इन्यूज अगर आपने पास वह नहीं चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और ताज अपडेट पाने के लिए बैल आइकन को दबाना ना भूलें